ऊर्जा एक ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग हम अपने दैनिक जीवन में बार-बार करते हैं, लेकिन इस शब्द का वैज्ञानिक अर्थ क्या है, इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। भौतिक विज्ञान के अनुसार ऊर्जा का अर्थ कार्य करने की क्षमता होता है, लेकिन इस कथन को समझने से पहले आइए पहले हम यह याद करें कि कार्य का क्या मतलब होता है। भौतिक विज्ञान के अनुसार जब किसी वस्तु पर कोई बल लगाया जाता है जिससे वह वस्तु विस्थापित हो जाए, तब वस्तु पर लगने वाले बल और उस वस्तु के विस्थापन का गुणनफल किया गया कार्य होता है। इसका मतलब है कि कार्य करने के लिए हमें किसी वस्तु पर बल लगाना होगा और उसे उसके स्थान से विस्थापित करना होगा। अब हम अपने इस कथन पर वापस आते हैं कि ऊर्जा का अर्थ कार्य करने की क्षमता होता है। यह कथन हमें क्या बता रहा है? यह कथन हमें मूल रूप से यह बता रहा है कि कोई भी चीज जो कोई कार्य कर सकती है उसमें ऊर्जा होगी। यानी यदि आप कार्य कर सकते हैं तो इसका मतलब है कि आपके पास ऊर्जा है। ऊर्जा का यही मतलब होता है। कोई भी चीज जो किसी वस्तु को विस्थापित कर सकती है, उसे उसके स्थान से हटा सकती है, उसमें ऊर्जा होती है। आइए इसके कुछ उदाहरण देखें। यह महिला इस गाड़ी को धक्का देकर इसे आगे ले जा सकती है। इसका मतलब है कि महिला इस गाड़ी पर कार्य कर सकती है, इसलिए उस महिला में ऊर्जा होगी। इस प्रकार सभी जीव कार्य कर सकते हैं, इसलिए सभी जीवों में ऊर्जा होती है। लेकिन क्या निर्जीव चीजों में भी ऊर्जा हो सकती है? चलिए पता करते हैं। यदि मैं क्रिकेट की गेंद लेकर इसे स्टंप की ओर फेंक दूं तो यह गेंद स्टंप से टकराकर उन्हें गिरा देगी, यानी स्टंप पर कार्य कर सकती है, है ना? ऐसी स्थिति में हम कह सकते हैं कि गेंद में ऊर्जा थी। आइए एक और उदाहरण देखें। अब यदि मैं एक कील पर हथौड़ा मारता हूं तो हथौड़ा उस कील पर कार्य करता है और उस कील को धक्का देकर उसे लकड़ी के अंदर कर देता है, यानी हथौड़े में भी ऊर्जा थी। अब इन उदाहरणों में कौन सी बात समान है, चलिए देखते हैं। यहाँ गेंद स्टंप से टकराने से पहले गति कर रही थी, यानी हम कह सकते हैं कि गति करती हुई गेंद में कार्य करने की क्षमता थी, इसलिए इसमें ऊर्जा थी। इसी तरह से दूसरे उदाहरण में यहाँ पर इस कील को ठोकने से पहले हथौड़ा गति कर रहा था, यानी गतिमान हथौड़े में भी कार्य करने की क्षमता थी, इसलिए इसमें भी ऊर्जा थी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी भी गतिमान वस्तु में ऊर्जा होती है। कोई वस्तु जितना तेजी से गति करती है उसमें उतनी ही अधिक ऊर्जा होती है, क्योंकि वह उतना ही ज़्यादा कार्य कर सकती है, और इसलिए इस ऊर्जा को हम एक नाम दे सकते हैं। भौतिक विज्ञान में हम इसे गतिज ऊर्जा कहते हैं, यानी किसी वस्तु की गति के कारण उसकी ऊर्जा को हम गतिज ऊर्जा कहते हैं। गतिज ऊर्जा का एक अन्य उदाहरण हवा है। जब हवा चलती है तब उसकी गति के कारण उसमें गतिज ऊर्जा होती है। इसी तरह पानी की तरंगों में भी गतिज ऊर्जा होती है, क्योंकि वहाँ भी गति होती है।